Welcome to our online class. आज हम चैप्टर नंबर फाइव की बुक एक्सरसाइज करने वाले हैं। चैप्टर नंबर फाइव था हमारा अवर क्लोथ्स। हमने इसको रीडिंग भी कर लिया और मैंने आपका अच्छे से एक्सप्लेन भी कर दिया है। सो आज हम करेंगे इसका फर्स्ट क्वेश्चन है multiple choice क्वेश्चंस। इसका फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा अवर क्लोथ्स क्लोथ्स शुड, हमें कैसे कपड़े पहनना चाहिए? Be suited to the kind of work we do, हम जो वर्क करते हैं उसके अनुसार, या weather be suited to weather conditions, weather conditions के according, make us look good, या अच्छी लुक के लिए, अच्छा दिखने के लिए, या ऑल ऑफ this. तो ये सभी के लिए पहनते हैं हम कपड़े, तो हमारा आंसर है ऑल ऑफ this. ठीक है, सेकंड क्वेश्चन है which of this is not a nature fibre, natural fibre इनमें से कौन सा नेचुरल फाइबर नहीं है? मतलब नेचुरल फाइबर्स क्या होता है? जो हमें प्रकृति द्वारा प्राप्त होते हैं फाइबर्स। ठीक है, जैसे कि वूल, कॉटन, ये सब हमें प्रकृति द्वारा, नेचर द्वारा प्राप्त होते हैं। ठीक है, कॉटन का भी प्लांट होता है, वूल हमें शीप से मिलते हैं, सिल्क भी, सिल्क का भी प्लांट होता है। ठीक है, ये सब हमें नेचर द्वारा मिलते हैं। और ये कौन सा नाइलॉन, जो नाइलॉन है वो नेचुरल फाइबर नहीं है। ठीक है, सिंथेटिक फाइबर्स है। ठीक है, ये हम बनाते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, तो हमारा आंसर है नाइलॉन बी वाला। थर्ड क्वेश्चन है white what kind of clothes are best in hot weather. Hot weather जो हॉट मीन्स गर्मी का सीज़न, गर्मी का जो सीज़न रहता है मौसम, उसमें हमें किस टाइप्स के क्लोथ पहनने चाहिए? तो कैसे पहनना चाहिए गर्मी के मौसम में? Light colour cotton clothes, light colour के कपड़े पहनते हैं ना हम गर्मी में, कि हमें गर्मी नहीं लगे। ठीक है, तो ये हमारा आंसर है लाइट कलर कलर्ड क्लोथ। ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन है for whom out of the following are white colours best. इनमें से जो आपको ऑप्शंस दिए हैं इनमें से कौन से जो आ, क्या वर्कर्स रहते हैं वो वाइट कलर पहनते हैं, किन के लिए वाइट कलर बेस्ट होता है? तो किन के लिए होता है? डॉक्टर्स के लिए, क्योंकि वो इजीली दिख जाते हैं कि गंदा है और डॉक्टर क्लीन कपड़ा पहनते हैं ना, इसलिए उनको वाइट, ठीक है, डॉक्टर्स को बेस्ट रहता है white colour. Which of these is an advantage of cotton clothes? Cotton clothes के क्या एडवांटेज है, मतलब क्या उन कॉटन क्लोथ पहनने के क्या महत्व महत्व है, ठीक है, क्यों पहनते हैं कॉटन क्लोथ? तो इसका एडवांटेज क्या है? They allow body heat to escape, मतलब हमें गर्मी बॉडी को गर्म करने से वो बचाता है cotton cloth. They absorb sweat, वो पसीना एब्जॉर्ब करता है। Air can circulate easily through them, और उसमें जो एयर मतलब हवा, जो हवा रहती है वो इजीली आसानी से अंदर सर्कुलेट होती है मतलब आसानी से हमें हवा, बॉडी को हवा लगती है, ठीक है? तो ये तीनों आंसर राइट है, इसलिए आपका आंसर है ऑल ऑफ़ दीज मतलब सभी, ठीक है? सिक्स वाला क्वेश्चन है synthetic fibres are made from जो सिंथेटिक फाइबर्स रहते हैं, एक टू टाइप्स के फाइबर्स रहते हैं नेचुरल और सिंथेटिक तो सिंथेटिक फाइबर्स किसके बने होते हैं? तो कई से बने होते हैं? केमिकल्स ठीक है? उनमें केमिकल मिलाते हैं तो वो सिंथेटिक फाइबर्स बन जाते हैं, ठीक है? आएगा समझ में? अब सेकंड क्वेश्चन है नेम दीज आपको नेम लिखना है इनका। थ्री नेचुरल फाइबर्स तीन नेचुरल फाइबर्स के नेम लिखना है कॉटन वूल एंड सिल्क ठीक है? ये आंसर है। अब टू सिंथेटिक फाइबर्स नाइलॉन और पॉलिस्टर ठीक है? Polyester. Type of cloth best suited for hot weather जो हॉट वेदर रहता है, गर्मी का मौसम, उसमें हमें किस टाइप्स के कपड़े पहनना चाहिए? तो कॉटन वाले तो कॉटन। डी वाला है people working on machines wear them जो पीपल मशीन्स में वियर वाला काम करते हैं, उन्हें क्या, वो क्या, कैसे रहते हैं? ओवरऑल्स ठीक है? तो cleaning of clothes by chemicals जो केमिकल्स के द्वारा हम क्लोथ क्लीन करते हैं, उसे क्या बोलते हैं? ड्राई क्लीनिंग ड्राई क्लीन ठीक है? अपन बोलते हैं ना ड्राई क्लीन पे करवा लो क्लोथ ड्राई क्लीन करवा लो क्लोथ को तो ड्राई क्लीनिंग बोलते हैं उसको, ठीक है? Use to protect woollen clothes from insect जो इंसेक्ट्स रहते हैं छोटे छोटे जो जानवर रहते हैं इंसेक्ट्स उनको वूलन जो क्लोथ रहते हैं हमारे, जो गर्मी सॉरी ठंड के जो कपड़े रहते हैं, उनको कैसे प्रोटेक्ट करना चाहिए, इंसेक्ट से कैसे बचाना चाहिए तो क्या है मूथ बॉल्स रख सकते हैं, एक बॉल आती है मूथ बॉल्स, उनको रख कर या तो फिर ड्राई नीम लीव्स, सूखी नीम की पत्तियाँ रख कर भी हम उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं, उस पर इंसेक्ट नहीं लगता है, ठीक है? यू अंडरस्टैंड समझ गए आप सब? आपको ये फेयर कॉपी में नोट करना है और लर्न करना है, ठीक है? नेक्स्ट क्लास में हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे, ठीक है? Thank you.